Hello friends, welcome to our channel stitching with Reena. Friends, आज मैं आपको cowl sleeve design बनाना बताऊंगी जो कि बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। तो यहाँ पे मैंने कपड़े को फोर फोल्ड करके बिछा लिया है। इसके बाद यहाँ पे हम निशान लगाएंगे। तो जितनी भी आपको sleeves design की लंबाई रखनी है उतना निशान लगा लेना है। हमें रखनी है सोलह इंच, तो सोलह इंच पे निशान लगाएंगे। डेढ़ इंच इसमें हम मार्जिन के लिए ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने साढ़े सत्रह इंच पे निशान लगाया है। यहाँ पे भी साढ़े सत्रह इंच पे निशान लगा लेंगे और इस निशान को हम सीधा कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे हम फिटिंग का निशान लगाएंगे। तो हमारी जो फिटिंग का निशान है वो है साढ़े सात इंच, साढ़े सात इंच पे निशान लगाएंगे। यहाँ से तीन इंच इसको डाउन करेंगे और अब हम यहाँ पे इस तरह से आस्तीन का शेप देंगे, जैसे कि हम सिंपल आस्तीन में शेप देते हैं। मोहरी इसकी रखनी है दस इंच, हाफ लेंगे पाँच इंच, पाँच इंच पे निशान लगाएंगे। इसको यहाँ फिटिंग वाले निशान से मिला देंगे। इसके बाद यहाँ पे हम मार्जिन भी ले लेंगे। तो मार्जिन यहाँ पे आप कम ज़्यादा रख सकते हैं। अब यहाँ पे हमें cowl sleeve के लिए निशान लगाना है। तो ऊपर से हम यहाँ पे एक निशान लगाएंगे दस इंच पे, दस इंच पे निशान लगाएंगे। इसके बाद यहाँ पे एक निशान लगाएंगे ढाई इंच पे, इसको ऐसे सीधा करेंगे। अब यहाँ से हमें cowl sleeve का शेप ड्रॉ करना है। तो देखिए इस तरह से यहाँ पे इसको ड्रॉ करेंगे और जो ये हमारा फिटिंग वाला निशान था उस निशान से हमें इस तरह से इसको मिलाना है। ये देखिए, अब इसी निशान पे हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। इस तरह से इसको हम कट कर लेंगे। इसके बाद हम एक स्लीव को निकाल देंगे और एक को ले लेंगे। इसको हमने ऐसे ही फोल्ड करके रखा और यहाँ पे हम दो दो इंच की दूरी पे निशान लगा लेंगे। इस तरह से हमें दो दो इंच की दूरी पे निशान लगा लेना है। देखिए इसी तरह से हमें पूरे में दो दो इंच की दूरी पे निशान लगा लेना है। ये मैंने यहाँ पे निशान लगा लिए हैं। अभी ये जो निशान है ये हम दूसरी साइड में भी इसी बराबर से ही लगा लेंगे और इन निशानों को हम थोड़ा सा डार्क कर लेंगे। इस तरह से जो हमने निशान लगाए थे उन्हीं निशानों पे ही ये निशान लगाने हैं। दोनों साइड में हम बराबर से ही निशान लगाएंगे। तो ये मैंने निशान लगा लिए हैं। अब यहाँ पे जो मैंने ये पहला निशान लगाया है इससे जो दूसरा वाला निशान है उस निशान को उठाना है और पहले वाले निशान से मिलाते हुए इस तरह से रखना है और यहाँ पे हम पिन लगा लेंगे। इस तरह से पिन लगा लेंगे। अब फिर से हमने जो ये तीसरा वाला निशान लगाया था इसको उठाएंगे और इस तरह से फिर से यहाँ पे प्लेट बनाएंगे और यहाँ पे भी हम पिन लगा लेंगे। अब इसके बाद जो हमारा ये अगला निशान है उस निशान को भी ऐसे ही उठाते हुए प्लेट बनाएंगे और यहाँ पे भी हम पिन लगा लेंगे।
इसके बाद हमें फिर से अगले निशान को ऐसे ही उठाते हुए प्लेट बनानी है और यहाँ पे भी पिन लगा लेना है। तो इसी तरह से ही जितने भी ये हमने निशान लगाए हैं, सभी निशानों को ऐसे ही रखते हुए प्लेट बना लेंगे। तो ये जो सारी प्लेट हैं हमारी एकदम बराबर की ही बन के रेडी होंगी। तो एक साइड की सारी प्लेटें मैंने बना लिया है। अब जो हमारा ये दूसरा वाला साइड है, दूसरे साइड में भी जो हमने ये निशान लगाए हैं, इन निशानों को सेम ऐसे ही प्लेटें बना के पिन लगा के रेडी करना है। ये देखिए, दूसरे वाले निशान को उठाते हुए पहले वाले निशान से मिलाएंगे और यहाँ पे पिन लगा लेंगे। इसके बाद जो भी हमारे निशान हैं उन निशानों को ऐसे ही उठाते हुए प्लेट बनाएंगे और इस पर पिन लगाएंगे। सारे निशानों को ऐसे ही प्लेट बना के रेडी कर लेना है। तो देखिए दूसरे साइड को भी मैंने ऐसे ही बना के कंप्लीट कर लिया है और अभी यहाँ पे इसका जो लुक है कुछ इस तरह से आया है। ये देखिए इस तरह से हमारे जो काउल है वो बन के रेडी हुई हैं। अब यहाँ पे हमें इस पे सिलाई लगानी है, तो चलिए हम सिलाई लगाना भी आपको बताते हैं। मशीन पे हम आ गए हैं। अब यहाँ पे जैसे मैंने प्लेटें बनाई हैं सेम ऐसे ही यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। तो जो हमने ये पिन लगाई हैं इनको ऐसे ही निकालते जाएंगे और यहाँ पे इसी शेप में हम इसमें सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए ऐसे ही इसमें पूरे में सिलाई लगा के रेडी कर लेंगे। ये मैंने यहाँ पे सिलाई लगा लिया है। अब जो हमारा मोहरी का आगे का साइड है वहाँ पे भी हम फोल्ड करके इसमें सिलाई लगा लेंगे और ये जो डिज़ाइन है हमारी ये कुछ इस तरह से बनके कंप्लीट हो जाएगी। सूट में अटैच होने के बाद इसका जो लुक है वो बहुत अच्छा आता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करिएगा। Thanks for watching my video.